दोस्तों, कनाडा की जो कनाडा में फजीहत हुई है उसके पहले जरा देख लीजिए मान्यवर, आप में से जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो इस बात की गवाही देंगे आज कि एक शेयर वेदांता की चर्चा हमने लगातार एक महीने से जोर शोर से की हुई है और हमारे क्लाइंट्स ने वेदांता में अच्छा खासा निवेश ऑलरेडी किया हुआ है। अब जबकि वेदांता का शेयर पिछले एक महीने में 35% मुनाफा दे चुका है, तब आंखें मुड़ते मुड़ते दिग्गज ब्रोकरेज CLSA ने अपनी रिकमेंडेशन जारी करी है। 360 पर वेदांता खड़ा हुआ है, 390 का टारगेट दिया है। जनता ने आओ देखा ना ताओ, टूट टूट के वेदांता खरीद भी लिया 30 रुपए के लिए महोदय, सिर्फ 30 रुपए के टारगेट के लिए आज Share Market में गर्दा उड़ रही थी वेदांता के नाम की। इसलिए दोस्तों हम कहते हैं दुनिया भागती बस को पकड़ती है। तो ये जो मेटल अपसाइकिल चल रहा है, मेटल्स की चौतरफा डिमांड आ रही है, वो तो केवल अखबारों में अब दिखना चालू हुई है महोदय। मान्यवर, उसके संकेत पहले ही दिख रहे थे, तो लोगों को खरीदने दीजिए। हमारे क्लाइंट्स का इसी चक्कर में प्रॉफिट बढ़ता चला जा रहा है। इस बीच दोस्तों महत्वपूर्ण बात यह है कि आप देख लीजिए, मुल्ला मौलवियों ने स्ट्रेटेजिक साइलेंस चुन ली है। उन्होंने इस बार कोई फतवा जारी नहीं किया, कम्युनिटी से आह्वान नहीं किया कि Modi जी के विरोध में कांग्रेस के, समाजवादी पार्टी के पक्ष में मतदान कीजिए। ऐसा नहीं है कि मुल्ला मौलवियों का हृदय परिवर्तन हो गया है। इनको ये समझ में आ गया है कि अगर इन्होंने अपनी कम्युनिटी को मैसेज दिए तो इनके सामने जो मेजोरिटी कम्युनिटी है, जो हिंदू समुदाय है, उसमें रिवर्स पोलराइजेशन हो जाएगा, Modi जी को नुकसान की जगह उल्टा लाभ हो जाएगा। कोई अचानक से लोकतंत्र में इनका भरोसा मजबूत थोड़ी ही हुआ है। मान्यवर ध्यान से सुनिएगा, मुसलमानों की, ईसाइयों की सुरक्षा करने के लिए अखबार है, पुलिस थाना है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, यूनाइटेड नेशंस है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, America है, कनाडा है, ओआईसी है, लेकिन आपकी हिंदुओं की सुरक्षा के लिए सिर्फ सिर्फ एक Modi है। अगर वो चले गए तो ना तो संविधान, ना सुप्रीम कोर्ट, ना सिक्योरिटी काउंसिल कोई काम में नहीं आएगी महोदय। पक्की बात है। अगर समझ में ना आए तो राहुल गांधी के आप भाषण सुन लीजिए। उनका कहना है कि सरकारी तिजोरी खोल देना चाहिए। किसके लिए? इनके जो भाई बंधु हैं, जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं, उनके लिए खजाना खोलने की बात चल रही है। सवाल यह है, खजाना खोल तो रहे हो, लेकिन खजाने में पैसा किसका है? पैसा है आम टैक्स पेयर का, जो भाई साहब बहुत बिजी है पैसा कमाने में, उन्हें कहाँ फुर्सत वोट डालने की। ठीक है भाई साहब, मत डालिए वोट, परिणाम यही होगा कि आपका पैसा वैसे ही लुटाया जाएगा जैसे साल 2004 में अटल जी की पराजय के बाद यूपीए वन और यूपीए टू ने अटल जी की अच्छी योजनाओं के द्वारा कमाए गए पैसे को उलीचा था, भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा दिया गया था। जो घोटालेबाजी करने की फिराक में कांग्रेस बैठी हुई है दोस्तों, वही देख लीजिए आप कनाडा में। कनाडा की सरकार है, उन्होंने अभी 10-15 दिन पहले कहा था कि कनाडा के चुनाव में इंटरफेरेंस हो रहा है, दोषी उसका भारत था। लेकिन दोस्तों अब कनाडा की खुद की इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज की रिपोर्ट में निकल कर आया है कि भारत का तो कोई लेना देना नहीं है, उल्टा चीन ने दो दो चुनावों में इंटरफेरेंस किया था, जिसके परिणाम स्वरूप Trudeau की पार्टी जीती थी। दो कौड़ी के डस्टबिन Trudeau चाइनीज कंधे पर पांव रखकर ही सत्ता की गद्दी पर बैठे हैं। चीन को बचाना है तो चलो दूसरे देशों को भी लपेट लो। जबकि दोस्तों ये सच्चाई है, हम पर तो ये आरोप लगाते हैं इंटरफेरेंस का, लेकिन भारतीय चुनाव में हस्तक्षेप करने का प्रयास ना सिर्फ कनाडा बल्कि America, यूरोप, चीन, Pakistan, बांग्लादेश सब कर रहे हैं, दिन दहाड़े कर रहे हैं, आंखों के सामने कर रहे हैं। इस दौरान भी Modi जी के नेतृत्व में हमें भरोसा है और भारत प्रगति की राह पर चलता रहेगा, ऐसा दृढ़ विश्वास है। इसलिए हम Share Market में निवेश करने के लिए आपसे आह्वान करते हैं। अरे श्रीमान राहुल गांधी तक निवेश किए हुए बैठे हैं, चुनाव वुनाव तो भैया वो टाइम पास करने के लिए लड़ रहे हैं, वास्तव में तो वो पैसा Share Market से कमा रहे हैं। तो महोदय आप भी कम से कम राहुल गांधी से तो सीख लीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपने पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शन कोर्सेज अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।